Hello students, Paramount Intermediate College Laxmipur Dorua द्वारा आयोजित ऑनलाइन क्लासेज में मैं तसीफ खान आपका फिर से स्वागत करता हूँ। आज से हम क्लास हाई स्कूल तक के लिए यानी class eight, six, seven, eight, nine और टेन के लिए एक नया सीरीज शुरू कर रहे हैं, जिसमें हम क्रमवत स्टडी करेंगे टेंस का। ठीक है, तो आज से ये हमारा एक नया सीरीज शुरू होगा जिसके लिए पहला वीडियो है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि टेंस होता क्या है, उसको समझ लेते हैं। टेंस का Introduction समझ लेना बहुत ज़रूरी चीज़ है, क्योंकि कभी-कभी चीज़ें क्या होती है कि जिस हिसाब से हम पढ़ते हैं उस हिसाब से नहीं होता है, और जो किताबें बताती हैं उसमें भी कुछ क्वेश्चंस क्रॉस हो जाते हैं। तो उस चीज़ को पहले हम समझने का प्रयास करें कि टेंस है क्या, ये कैसे रिप्रेजेंट करता है चीज़ों को। दूसरा चीज़ हम ये समझने का प्रयास करेंगे कि क्या जो हिंदी के माध्यम से हम पढ़ते हैं पहचान लिख के, उसमें दिए गए वाक्यों का सभी भाव स्पष्ट हो पाता है, इस चीज़ को हमें समझना होगा। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप देखिए, टेंस रिप्रेजेंट करता है दो चीज़ों को। ठीक, टेंस रिप्रेजेंट करता है दो चीज़ों को, एक टाइम को रिप्रेजेंट करता है और दूसरा मूड ऑफ वर्ब्स, क्रिया के मूड को रिप्रेजेंट करता है। सर जी बात समझ में नहीं आई है क्या? चलिए इसको थोड़ा बढ़िया से समझने का प्रयास करते हैं। टेंस क्या करता है, एक चीज़ तो है समय को रिप्रेजेंट करता है। जब हम बात समय की करते हैं तो हम किसी निर्धारित समय की बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं हमारे जो तीन काल होते हैं, वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्य काल, उस समय की हम बात कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि वो दो बजे वाला टाइम रिप्रेजेंट करेगा, सुबह वाला टाइम रिप्रेजेंट करेगा या शाम वाला टाइम रिप्रेजेंट करेगा। ये टाइम जो रिप्रेजेंट करेगा वो तीन तरह का टाइम होगा। वर्तमान यानी प्रेजेंट की बात, प्रेजेंट में कोई बात कही जा रही होगी, भूत यानी पास्ट में कोई बात कही जा रही होगी, भविष्य यानी फ्यूचर में कोई बात कही जा रही होगी, तो वह चीज़ क्या निर्धारित करेगा, टेंस निर्धारित करेगा। ठीक है, फिर से एक बार, एक बार रिकॉल कर दे रहा हूँ आपके लिए कि टेंस समय को जब प्रदर्शित करेगा तो वह कोई आम समय प्रदर्शित नहीं करेगा, वह समय दिखाएगा एक प्रेजेंट का, एक पास्ट का और एक फ्यूचर का। ठीक, दूसरा चीज़ मैंने लिखा है कि ये जो है ये वर्ब का मूड रिफ्लेक्ट करता है, रिप्रेजेंट करता है। वर्ब का मूड माने किस अवस्था में, किस मिजाज में क्रिया की जा रही है, किस, यूँ कह लिया जाए कि किस अवस्था में कार्य है, कार्य कहाँ तक पहुँचा है, कार्य की अवस्था क्या है, ये चीज़ भी टेंस रिप्रेजेंट करता है। जैसे मैंने कहा कि एक काम होता है इनडेफिनिट, एक काम क्या होता है इनडेफिनिट, एक काम होता है कंटिन्यूअस और एक काम होता है परफेक्ट। ये तीन तरह के काम होते हैं, इनडेफिनिट, कंटिन्यूअस, परफेक्ट। ठीक है, अगर इसको इंग्लिश से समझना हो तो हमारे लिए बहुत आसान बात है। इंग्लिश से समझना हो तो क्या करना है, अगर आप we one देखते हैं या we one के साथ एस या ई एस देखते हैं, यानी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म देखते हैं या वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस देखते हैं, तो आप समझ जाएंगे कि वहाँ इनडेफिनिट वर्ब की बात की जा रही है, अनिश्चित क्रिया की बात की जा रही है।
दूसरा we to मैंने लिखा है, we to भी इनडेफिनिट को ही प्रदर्शित करता है, यानी वर्ब का सेकेंड फॉर्म इनडेफिनिट को प्रस्तुत करता है। फिर अगर वर्ब में आईएनजी है तो वो कंटिन्यूअस को रिफ्लेक्ट करेगा, अगर वर्ब का थर्ड फॉर्म दिया यानी we three दिया हुआ है तो परफेक्ट की तरफ जाएगा। ये है कि इसको हम इंग्लिश टू इंग्लिश पढ़ लें, इसमें हमको हिंदी में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे ही हम we one देखें, we to देखें या we one में एस या एस देखें, ठीक है, वहाँ हम क्या समझ जाएंगे कि यहाँ पर जो है ये हमारा इनडिफिनिट टेंस को प्रेजेंट करेगा। किस टेंस को? इनडिफिनिट टेंस को। अब यहाँ मोस्टली बच्चे कंफ्यूज कर देते हैं कि सर आपने do does लिखा ही नहीं है, आपने डिड भी नहीं लिखा है, और आप कह रहे हैं कि ये इनडिफिनिट को प्रेजेंट कर देगा, इतनी ही चीज़ें। तो मेरे भाई ज़रा ध्यान से देखो, ये डू क्या है? ये भी तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है। ये डिड क्या है? ये भी वर्ब का सेकेंड फॉर्म है। और ये डज क्या है? ये तो डू में एस या एस बड़ा है। उसी चीज़ को मैंने यहाँ बता दिया कि जब भी आप कभी we one देखेंगे या we one में एस या एस देखें या we to देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि यहाँ काम इनडिफिनिट की, यहाँ बात जो है इनडिफिनिट की की जा रही है। दूसरा चीज़ देख लें कि अच्छा, एक और चीज़ आपको यहाँ कंफ्यूज कर देगा कि कहेंगे सर ठीक है ये तो प्रेजेंट के लिए हो गया, ये पास्ट के लिए हो गया, अपने फ्यूचर के लिए बताया ही नहीं है। तो फ्यूचर के लिए मॉडल्स होते हैं जहाँ we will और शैल के साथ हम we one का we one देते हैं, वहाँ भी we one ही होता है। दूसरा चीज़, अगर किसी वर्ब में आईएनजी है, और एक, एक बात यहाँ ध्यान समझ, ध्यान से समझ लेंगे कि वर्ब की जब मैं बात करता हूँ तो मेन वर्ब की बात करता हूँ, क्योंकि जब हम वर्ब पढ़ेंगे या मैंने वो लॉकडाउन से पहले जो आपको पढ़ाया था वर्ब, तो वहाँ मैंने बताया था आपको कि वर्ब में एक एडवांस वर्ब होता है जिसको हम बोलते हैं नॉन फिनिट वर्ब। तो नॉन फिनिट वर्ब में भी कुछ ऐसी अवस्थाएं होती हैं जहाँ पर आईएनजी फॉर्म होता है, जैसे प्रेजेंट पार्टिसिपल में आईएनजी फॉर्म होता है। तो हम जब बात वर्ब की कर रहे हैं यानी टेंस वाले वर्ब की, मूड ऑफ वर्ब की, तो हम मेन वर्ब की बात कर रहे हैं, वहाँ पर हमको जो है नॉन फिनिट वर्ब से कोई मतलब नहीं है। इस चीज़ को आप कंफर्म रखेंगे। तो आईएनजी फॉर्म अगर दिया हुआ है तो हम क्या समझ जाएंगे, वो कंटिन्यूअस है यानी काम प्रोग्रेसिव है, काम आगे चल रहा है। और we three क्या रिप्रेजेंट करता है, परफेक्ट को। We three क्या रिप्रेजेंट करता है, परफेक्ट को। तो इंग्लिश में पहचान लेना तो आसान है, लेकिन जब इसी को हम हिंदी में पढ़ेंगे, हिंदी के माध्यम से, तो हमारे सामने कुछ कठिनाइयाँ आएंगी, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है कि हम लोग एक तरह का पहचान लिख लेते हैं और उस पहचान के माध्यम से ही हम टेंस को वेरीफाई करने लगते हैं, पहचान के माध्यम से ही टेंस को वेरीफाई करने लगते हैं। लेकिन कभी-कभी होता है कि कुछ रूल्स ऐसे होते हैं जिसकी वजह से होगा वो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में, I am sorry, हो, बनेगा, होगा वो फ्यूचर टेंस में, लेकिन बनेगा किस में, प्रेजेंट टेंस में। कभी-कभी हम बात कहेंगे प्रेजेंट में, लेकिन बात हो जाएगी फ्यूचर की, ठीक है। तो आप जो है जब मैं पढ़ा रहा हूँ तो मेरा पढ़ाने का जो शैली होगा ये होगा कि जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, वो पहचान तो बेहतर चीज़ है, बहुत बढ़िया चीज़ है, क्योंकि 90% सेंटेंस तो उस, उसी पर कवर होते हैं। तो मैं पहचान भी लिखा दूंगा आपके लिए, और पहचान के साथ साथ उस टेंस में अदर क्या मतलब, ए, उम, परेशानियां आ सकती हैं, कहाँ हम फंस सकते हैं, वो भी मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा।
तो यहाँ पर देखें, जैसे मैंने जो बात अभी कही कि हिंदी से लिखते किसी और तरीके से हैं और वो रिफ्लेक्ट करता है किसी और टाइम को, यानी टेंस दूसरा हो जाता है, टाइम दूसरा हो जाता है, ठीक है। अब जरा इस सेंटेंस को देखें, मैंने लिखा है कि मुझे विद्यालय नहीं जाना है। अब मोस्टली बच्चे जब मैं बात करता हूँ तो वो कहते हैं कि हैं हूँ हूँ आने पर वो किस चीज़ की ओर किस चीज़ का संकेत देता है, प्रेजेंट की देता है। तो देखें हैं हूँ हो, यहाँ बात कर रहा है प्रेजेंट की, हिंदी से प्रॉब्लम होगी। फिर से एक बार समझाने का प्रयास करूँगा आपको कि कभी-कभी क्या होता है कि जो पहचान हम लिखे होते हैं वह पहचान टेंस को वेरीफाई करने के लिए सफिशिएंट नहीं होता है, पर्याप्त नहीं होता है। उस सेंटेंस का मूड और सेंस आपको समझना होगा कि कह क्या रहा है, किस टाइम की बात कर रहा है, ठीक है। तो अगर देखें तो यहाँ लिखा है मुझे विद्यालय नहीं जाना है, तो यहाँ तो है हूँ हुआ है, तो होना तो चाहिए प्रेजेंट, लेकिन यहाँ हाँ प्रेजेंट है भी ये, लेकिन बात किस समय की कर रहा है, बात ये कर रहा है फ्यूचर की। तो यहाँ टाइम और टेंस दोनों अलग-अलग हो गया। टेंस है प्रेजेंट, टाइम क्या है फ्यूचर का, ठीक। दूसरे सेंटेंस को देख लेते हैं। मैंने लिखा है कि कल टेस्ट मैच प्रारंभ होगा। मैं अगर आपसे पूछूं कि ये कौन सा टेंस है, तो मोस्टली बच्चे ये कहते हैं कि सर चूंकि अंतिम में गागे गी आया हुआ है तो ये फ्यूचर टेंस है। हाँ नहीं, यह टाइम फ्यूचर है, टेंस प्रेजेंट है। अब ये कैसे सर जी? तो वो मैं जब आपको इंडेफिनिट टेंस पढ़ाऊंगा, यानी जैसे टेंस का क्रम वाइज जब हमारा सिलेबस चलेगा तो उसमें मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा कि यहाँ पर ये टेंस फ्यूचर है, I am sorry time future है, लेकिन टेंस प्रेजेंट क्यों है, ठीक है। तो यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे कि इंग्लिश से पढ़ लेना आसान है, हिंदी से इंग्लिश बनाना ये कठिन कामों में से एक है, क्योंकि वहाँ, वहाँ आपको सेंटेंस का डीप सेंस समझना होता है, उसको समझने के बाद तभी हम टेंस को वेरीफाई कर सकते हैं। तो एक, एक चीज़ और देखेंगे, एक बार फिर से मैं जो कुछ बताया एक बार फिर से मैं रिकॉल कर दे रहा हूँ आपके लिए। टेंस रिप्रेजेंट करता है टाइम को और मूड ऑफ वर्ब को, ठीक है। मूड ऑफ वर्ब क्या बताएगा कि कार्य किस अवस्था में है इस समय, कार्य चल रहा है, कार्य अनिश्चित है, कार्य हो चुका है। अच्छा, यहाँ तो समझ लेना कितना आसान है कि अगर कार्य चल रहा है तो कंटिन्यूअस है, तो बच्चे समझ जाते हैं बहुत आसानी से। परफेक्ट काम हो चुका है तो परफेक्ट है, ठीक। इंडिफिनिट क्या होता है, इंडिफिनिट क्या होता है वो मैं आपको प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में सबसे पहले यही बताने का प्रयास करूंगा कि प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस को इंडिफिनिट क्यों कहा जाता है। भाई यहाँ काम चल रहा है तो कंटिन्यूअस है, यहाँ काम हो चुका तो परफेक्ट है। इसमें कौन सी ऐसी बात होती है कि ये इसको इंडिफिनिट कहा जाता है, कौन सी क्रिया इसमें इंडिफिनिट होती है, वो मैं जब टेंस शुरू करूँगा तो आपको बताने का प्रयास करूँगा, बताने का प्रयास आपको करूँगा। ये मैं आपको टेंस पढ़ाते समय बता दूंगा।
दूसरी चीज़ देखें कि ये, ये इधर से ही मैच करता चला जाएगा, ठीक है, वर्ब का मूड और ये टेंस मैच करता चला जाएगा। और दूसरी चीज़ मैंने क्या बताया बेटा, दूसरी चीज़ ये बताया आपको कि कभी-कभी क्या होता है, टेंस दूसरा होता है, टाइम दूसरा होता है। टेंस दूसरा हो जाएगा और टाइम दूसरा हो जाएगा, इस बात का ख्याल रखें, ठीक है। तो टेंस को, ये टेंस का बिल्कुल Introduction के लिए मैंने कहा कि सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि टेंस क्या होता है, ठीक है। वो पुरानी वाली थ्योरी तो हम लोग पढ़े ही थे कि ये टेंस होता है, टेंस के चार पार्ट होते हैं, चार पार्ट के फिर चार तीन पार्ट होते हैं, फिर तीन पार्ट के चार चार पार्ट होते हैं, वो मोस्टली बच्चे जानते हैं। तो थोड़ा सा इसको मैंने अलग से बताने का प्रयास किया कि टेंस रिप्रेजेंट करता है क्रिया की अवस्था को और समय को। क्रिया की अवस्था और समय मिलके एक दोनों टेंस जो बनते जाते हैं, ठीक है। अगर कोई काम इंडिफिनिट है और वो प्रेजेंट में है तो प्रेजेंट इंडिफिनिट, अगर पास्ट में है तो पास्ट इंडिफिनिट, और इंडिफिनिट काम होने की उम्मीद है, ठीक है, तो फ्यूचर इंडिफिनिट। अगर कोई काम चल रहा है, प्रेजेंट में चल रहा है तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस, पास्ट में चल रहा है तो पास्ट कंटिन्यूअस, फ्यूचर में चलने की उम्मीद है तो फ्यूचर कंटिन्यूअस। कोई काम हो चुका है, ठीक है, अभी अभी ख़त्म हुआ है तो प्रेजेंट परफेक्ट, बहुत समय पहले ख़त्म हो गया था तो पास्ट परफेक्ट, और आगे ख़त्म होने की उम्मीद है तो फ्यूचर परफेक्ट, ठीक है। और ये टाइम के साथ जब परफेक्शन रहेगा तो उसको हम बोलते हैं परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। और होता क्या है, हिंदी से जब हम पढ़ते हैं तो हिंदी से होता ये है कि कभी-कभी बात दूसरे टेंस में होती है, टाइम दूसरा हो जाता है, और कभी-कभी दूसरे टाइम दूसरा हो जाता है और टेंस दूसरा हो जाता है, ठीक है। यहाँ फ्यूचर की बात की जा रही है लेकिन प्रेजेंट में सेंटेंस है, यहाँ बात प्रेजेंट की की जा रही है लेकिन ये फ्यूचर में सेंटेंस है। तो आशा करता हूँ जो कुछ मैंने बताया, मेरा बिल-, दूसरा वीडियो जो है बिल्कुल प्रेजेंट इंडिफिनिट से ही शुरू होगा, ठीक है। तो आशा करता हूँ जो कुछ मैंने आपको बताया बेहतर समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।